Welcome to my new video. मैं हूँ जानवी खड़की और मैं यूएसए में अपना मास्टर्स कंप्लीट कर रही हूँ। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे exact slots opening for 2023। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि एग्जैक्टली Fall सेमेस्टर के लिए Slots कब ओपन होंगे। तो आज के वीडियो में मैं स्पेशली स्टूडेंट Visa के बारे में बताऊंगी कि स्टूडेंट Visa के Slots कब ओपन होने वाले हैं, क्योंकि मेरी वीडियो ज़्यादातर स्टूडेंट्स देखते हैं और आप मुझे कमेंट करके पूछते रहते हो कि Slots कब ओपन होने वाले हैं, ये यूनिवर्सिटी कैसी है, और इस टाइप के वीडियो और Visa रिलेटेड video मैं हमेशा बनाते रहती हूँ। तो अगर आपको इस टाइप के वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आज के वीडियो में हम मेन स्टूडेंट Visa के बारे में बात करेंगे, जिनमें जे, एफ और एम टाइप के Visa आते हैं। ये तीनों भी नॉन इमिग्रेंट Visa होते हैं। और F1 visa जो कि बहुत ही पॉपुलर है वो है स्टडी Visa, यहाँ पर आप स्टडी के लिए आते हो। और जे Visa होता है कि आप ट्रेनिंग के लिए आ रहे हो, और एम टाइप का Visa होता है कि आप नॉन एकेडमिक स्टडी के लिए आ रहे हो। ये तो मैंने ऐसे ब्रीफ आइडिया दे दिया है आपको कि इस ये Visa क्या होते हैं। ये पीरियड है Summer सेमेस्टर का, तो अगर Summer सेमेस्टर के Slots के बारे में बात करें तो वो अभी ओवर हो गए हैं, तो चांसेस तो बहुत ही कम है कि अगर आपके आपका कॉलेज Summer में स्टार्ट हो रहा है तो आपको Slots मिलना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि Summer के लिए जितने भी Slots ओपन होने वाले थे वो अभी हो गए हैं। पर कुछ भी कहा नहीं जा सकता, माइनर opening हो सकती है, तो आप 24/7 मॉनिटरिंग करिए। और अगर आपकी यूनिवर्सिटी अगर आपको एक्सटेंशन के लिए आ, हाँ बोलती है, एक्सटेंशन प्रोवाइड करती है, तो आप एक्सटेंशन उनको मांग लीजिए। और अगर नहीं हो रहा है, एक्सटेंशन पॉसिबल नहीं है आपकी यूनिवर्सिटी में, तो आप अपनी एडमिशन डेफर कर सकते हो। फ्रेशर्स और रिफ्यूज़ल स्टूडेंट्स के लिए Slots आने वाले हैं और US Embassy ज़्यादातर जो भी फ्रेशर्स होते हैं उनके लिए Slots मैक्सिमम ओपन करते हैं और रिफ्यूज़ल वालों के लिए कम करते हैं। पर इस टाइम Fall सेमेस्टर या फिर स्प्रिंग सेमेस्टर, ये दो मेन सेमेस्टर होते हैं और US Embassy को पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का Visa रिजेक्ट भी हुआ है, तो वो अभी फ्रेशर्स और रिफ्यूज़ल ये दोनों भी स्टूडेंट के लिए Slots ओपन करने वाले हैं। अभी हम देखते हैं कि Visa Slots कब ओपन होने वाले हैं। तो next batch of visa slots की opening होने वाली है जून, जुलाई और अगस्त में, और आपको मिड मई के बाद, फिफ्टीन मई के बाद भी Slots ओपन होने के चांसेस है। तो मैक्सिमम स्लॉट जो है वो जून, जुलाई और अगस्त में ही ओपन होंगे, वो भी वीकली बेसिस पर, और बल्क में Slots ओपन होंगे। रही बात अप्रैल मंथ की, तो आपको अप्रैल मंथ में भी माइनर Visa Slots Opening देखने को मिल सकती है। पर अगर आपका कॉलेज स्टार्ट हो रहा है मई में और एक्सटेंशन के लिए आप बात करके रखिए, अगर नहीं मिल सकता है एक्सटेंशन तो आप अपना सेमेस्टर डेफर कर लीजिए। ट्वेंटी फोर सेवन आप मॉनिटरिंग करते रहिए। अगर आपको US Visa के रिलेटेड कुछ भी डाउट हो या फिर कुछ भी क्वेश्चन पूछने हो तो आप मुझे कमेंट करके या फिर इंस्टाग्राम में डायरेक्ट मैसेज करके भी पूछ सकते हो। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहते हो तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। Thank you so much for watching. Bye.